हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही लजीज, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कम Ingredients में बनकर तैयार होने वाला chatkara kabab की रेसिपी, जिसे आप घर पर ही बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही कम मसालों में बहुत ही बेहतरीन सी डिश बनकर तैयार होती है, तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। पहले मैंने 250 ग्राम मैंने चिकन लिया है। मैंने बोनलेस चिकन का यूज़ किया है। इसके जो मैंने छोटे छोटे पीसेस में इसे कट भी कर लिया था। इसे अच्छे से वॉश कर लेते हैं और इसका सारा पानी हमें ड्रेन कर लेना है। अब यहाँ पर एक बड़ी मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे मैंने रफली कट कर लिया था। आप देख सकते हैं स्लाइसेस में कट कर लेंगे। दो से तीन हरी मिर्ची भी इसमें ऐड कर लेते हैं। इसी के साथ हरा धनिया ऐड कर लेंगे इसमें थोड़ा सा। अब इसमें हमें स्पाइसेस ऐड कर लेना है, तो नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसी के साथ थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड कर लेते हैं। धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे हाफ़ टी स्पून। इसी के साथ Gram Masala powder ऐड कर लेते हैं half teaspoon. Chaat masala powder add कर लेंगे, इससे जो इसका टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो Chat masala powder और लाल मिर्ची पाउडर इसमें हम ऐड कर लेते हैं। इसी के साथ एक नींबू का रस इसमें ऐड कर लेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इस सबको हमें एक मिक्सी जार में डालकर इसे हमें दरदरा सा पीस लेना है, या आप इसे चॉपर में भी पीस सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छा सा पीस लिया था। अब इसमें बाइंडिंग के लिए यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच यहाँ पर मैं बेसन ऐड कर रही हूँ और इसे भी हमें अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैं Desi ghee ऐड कर रही हूँ। इसे जो इसका टेस्ट है बहुत ही अमेजिंग सा आता है। और इसी के साथ एक बड़ा चम्मच इसमें Ginger garlic paste ऐड कर लेंगे। मैं भूल गई थी, तो आप इसे इसमें ज़रूर ऐड करें और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे जो kabab का जो मिक्सचर है वो बनकर रेडी है। अब हाथों पे ऑयल ग्रीस कर लेते हैं और इसके छोटे छोटे पोर्शंस लेते हैं और राउंड शेप देते हैं इसे और हल्का सा प्रेस कर लेंगे। और इसे पेंसिल या आप इसे सीख की मदद से इसे हमें शेप देना है। तो इसे मैं पेंसिल की मदद से सिलेंडर सा जैसा मैं इसका शेप दे रही हूँ। आप देख सकते हैं, आप चाहे आप अपने हिसाब से इसमें शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा सिलेंडर सा शेप मैंने इसे दे दिया था। बाकी जितने भी हमारे kabab के जो पोर्शंस है इसे हमें शेप में दे देना है। इस तरह से सबको बाकी को भी हम शेप दे देते हैं। अब दूसरी तरफ एक पैन में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेते हैं। इसे अच्छा सा गर्म होने देंगे। और यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की मैंने प्याज है, आप देख सकते हैं इसे मैंने रफली कट कर लिया था, वो इसमें हम ऐड करते हैं। हमें प्याज को कलर चेंज होने तक नहीं फ्राई करना है, हल्का सा इसे शैलो फ्राई कर लेते हैं। हाई फ्लेम पे इसे हमें फ्राई करना है। एक टमाटर भी लेंगे कटा हुआ और इसे भी हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इसे बाहर निकाल लेंगे। अब दूसरी तरफ पैन में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेंगे और इसे गर्म करने के बाद हमारे जितने भी kabab है इसे हमें एक एक करके इसमें फ्राई कर लेना है। तो फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखना है और इसे हमें कबाबों को हमें अच्छा सा कलर चेंज होने तक 80% तक हम इसे इसमें फ्राई कर लेते हैं। तो इसे उलट पलट कर लेंगे और दोनों तरफ से इसे अच्छा सा कलर चेंज होने तक अच्छे से इसमें फ्राई कर लेंगे।
तो आप देख सकते हैं हमारे जितने भी kabab है इसका कलर अच्छा सा चेंज हो चुका है, इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। अब इसी ग्रेवी रेडी कर लेते हैं। तो उसी पैन के अंदर हमें, उसी ऑयल में हमें ग्रेवी तैयार कर लेना है। तो दो से तीन मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज है, मैंने इसे बारीक कट कर लिया था, वो इसमें हम ऐड कर लेते हैं। और प्याज को भी कलर अच्छा सा चेंज होने तक भून लेंगे। प्याज का कलर अच्छा सा चेंज हो चुका है। अब इसी के साथ इसमें मैं Ginger garlic paste ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच, और इसे भी अच्छे से हमें भून लेना है जब तक कि जो इसकी स्मेल रहती है वो निकलती नहीं। अब यहाँ पर मैंने दो बड़े टमाटर लिए थे, इसको मैंने पीस कर इसकी एक प्यूरी तैयार कर ली थी, वो भी हम इसमें ऐड कर लेते हैं और इसे भी अच्छे से इसमें पकने देंगे। तो कवर कर लेंगे और टमाटर को अच्छे से इसमें पकने देते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे जो टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें कुछ स्पाइसेस हमें ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड कर ली हूँ मैं हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर लेंगे हाफ़ टी स्पून और गरम मसाला इसमें थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं। आप अपने हिसाब से इसमें जितने चाहे मसाले ऐड कर सकते हैं और इसे भी अच्छे से फ्राई करते हुए हमें भून लेना है। अब इसे कवर करके थोड़ी देर भुनने देते हैं, मसालों को पकने देते हैं। अब यहाँ पर मसाले अच्छे से पकने के बाद इसमें पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर दो कप मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ और इसे भी कवर करके इसमें अच्छे से उबाल आने देना है। तो जैसे ही पानी में उबाल आए तो हमारे जितने भी kabab है इसे एक एक करके हम इसमें डिप कर लेते हैं। तो सारे कबाबों को इसमें अच्छे से हमें डिप कर लेना है। फ्लेम को हमें लो टू मीडियम पे ही रखना है और इसे कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए हमें इसे पकने देते हैं। तो 10 से 12 मिनट होने के बाद आप देख सकते हैं पानी इसमें 50 परसेंट अच्छे से पक चुका है और जो हमारी, हमारे जो kabab है इसमें ऑलमोस्ट अच्छे से भी पक चुके हैं। अब इसे एक बार अच्छे से हमें ऊपर नीचे कर लेना है और इसे कवर कर लेते हैं और इसे मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे इसे हमें पाँच से दस मिनट के लिए इसे हमें कुक करना है। तो आप देख सकते हैं पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। हमारे जो kabab है वो ऑलमोस्ट अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और हमारी जो इसका जो मसाला है kabab का वो भी अच्छे से इसमें पक चुका है और हमारी जो ग्रेवी है वो बनकर रेडी है। अब जो प्याज हमने फ्राई कर ली थी, टमाटर जो फ्राई किए थे वो इसमें हम ऐड कर लेंगे और हल्का सा इसमें हमें मिक्स कर लेना है इसमें। इससे जो इसका टेक्सचर है बहुत ही अमेजिंग सा आता है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारे जो kabab है, chatkara kabab है वो बनकर रेडी है। इसमें हमें हरा धनिया ऐड कर लेना है बारीक कटा हुआ। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड ये अमेजिंग सी रेसिपी बनकर तैयार है। आप इसे आसानी से बहुत ही कम Ingredients में, बहुत ही कम वक्त में इसे आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही लजीज और टेस्टी बनकर तैयार होते हैं फ्रेंड्स और बनाने में बहुत ही आसान है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर देते रहें।